नमस्कार, मैं हूं Shashank Lakhera और ऑफिशियली रशिया ने जो है अपने हैवी बॉम्बर्स को जो है डिप्लॉय कर दिया है यूक्रेन की तरफ। अभी तक देखो रशिया जो है थोड़ा सहज था, रशिया जो है थोड़ा आराम से यहाँ पे बॉम्बिंग कर रहा था, लेकिन अब रशिया जो है किसी को भी नहीं देखेगा। रशिया ने ऑफिशियली अपने जो हैवी बॉम्बर्स हैं उनको डिप्लॉय कर दिया है। और बिल्कुल आज के समय पूरी दुनिया जो है तीसरे विश्व युद्ध की कगार पे खड़ी है। और रशिया के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, इसके अलावा जो प्रेसिडेंट है, ओपनली इन्होंने यहाँ पे कहा है कि अगर world war 3 होता है, मतलब अगर बहुत सारे देश लड़ते हैं तो ये न्यूक्लियर वॉर ही होगा। रशिया ने अपने परमाणु हथियार को निकाल के रखा है, सिर्फ मॉस्को से एक ऑर्डर पास करना है कि just drop a bomb in Ukraine और उसके बाद हमको एक भीषण तबाही यूक्रेन में देखने को मिलेगी। इसके अलावा मैंने जो पहले कई वीडियोस बनाए हैं उन पे भी मैंने आपको बताया है कि रशिया ने ऑफिशियली स्वीडन को भी जो है यहाँ पे धमकी दी है कि अगर आपने भी यूरोपियन यूनियन या नाटो को ज्वाइन किया तो उसके बाद आपको भी जो है बहुत ज़्यादा परेशानी झेलनी पड़ सकती है। और बिल्कुल इस पे आर्टिकल भी है, Russia's nuclear alert means NATO must tread carefully. मतलब इसका हिंदी में मीनिंग है रशिया के जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं वो अलर्ट पे है। NATO, North Atlantic Treaty Organization, जो कि संगठन है, जो कि एक ग्रुप है, वो अपनी चाल जो है बिल्कुल केयरफुली चले। अगर नाटो देश नो फ्लाई जोन डिक्लेयर करते हैं तो रशियन गवर्नमेंट इसका सीधा मतलब यही समझेगी कि आप भी जो है हमसे युद्ध करने के लिए तैयार हैं। ना लेकिन मैं चाहता हूं कि एक बार जो है आप यूक्रेन के बारे में समझ लो। मैंने आज तक जितने भी वीडियोस बनाए हैं उसमें मैंने आपको यूक्रेन के बारे में नहीं बताया, लेकिन आप यूक्रेन की ज्योग्राफी भी समझ लो तो आपको काफ़ी चीज़ें जो है यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी। सबसे पहले तो ये जो है यूरोप का मैप है, यूक्रेन यूरोप का पार्ट है। एक जमाने में होता क्या था कि यूएसएसआर एक बहुत बड़ा जो है देश था जिसको सोवियत संघ कहा जाता है। जब कोल्ड वॉर खत्म हुआ 1991 में, यूएसएसआर टूटा। यूएसएसआर के बाद 15 देश जो है बने, जिसमें रशिया, यूक्रेन, इसके अलावा जो बहुत सारे देश हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और आपको तो ये बात भी पता होगी कि रशिया आधा जो है यूरोप में आता है, लेकिन अगर आप यूरोप का मैप देखोगे तो उसमें सबसे बड़ी कंट्री रशिया देखने को मिलेगी। इसके अलावा अगर आप रशिया को हटा दो तो उसके बाद जो सबसे बड़ी कंट्री है वो है यूक्रेन। लैंड वाइज अगर आप देखोगे तो यूक्रेन एक बहुत ही बड़ा देश है। जी हाँ, आप याद करो वर्ल्ड वॉर 2 आपने पढ़ा होगा कि हिटलर जाता ही जा रहा था यूएसएसआर की तरफ, लेकिन फिर भी हिटलर जीत नहीं पाया। इसका रीजन यही था कि हिटलर को इस चीज के बारे में अंदाजा बिल्कुल भी नहीं था कि रशिया इतना बड़ा है। और वही आज के समय जो रशिया की मिलिट्री है उनके साथ हो रहा है। यूक्रेन जो है एक बहुत ही बड़ा देश है और इसको कब्जाने में काफी जो है समय लग रहा है। और अगर हम यूक्रेन की आबादी की बात करें तो यूक्रेन की पॉपुलेशन है करीब 4 करोड़ 40 लाख के आसपास। लेकिन अब आप यहाँ पे शायद ये सोच रहे होंगे कि यूक्रेन इतना बड़ा है इसलिए रशिया उसको नहीं कब्जा पा रहा। देखो, इसका सिंपली ये रीजन नहीं है। बाकी सारे जो पड़ोसी देश हैं यूक्रेन का जो है वो बहुत ज्यादा हद तक सपोर्ट कर रहे हैं। इसके अलावा यूएसए भी जो है यहाँ पे सपोर्ट कर रहा है और भी बहुत सारे देश जो है यहाँ पे एम्यूनिशंस भेज रहे हैं। लेकिन ओपनली किसी भी देश ने यहाँ पे ये नहीं कहा कि हाँ हम अपनी फोर्सेस जो है डिप्लॉय कर रहे हैं यूक्रेन में, और इसके वेरियस रीजंस भी हैं जो आगे चल के जो है मैं वीडियो में आपको बताऊंगा। लेकिन अभी के लिए आप प्रेजेंट सिचुएशन ये समझ लो कि जब रशिया ने जो है वॉर डिक्लेयर किया था तो रशिया ने करीब तीन तरफ से यूक्रेन को जो है कब्जाना शुरू किया था। अब आज के समय हो क्या रहा है कि रशिया कंटिन्यूअसली जो है यहाँ पे बॉम्बिंग कर रहा है, लेकिन कीव और खार्किव, खार्किव को तो ये काफी हद तक जो है यहाँ पे कब्जा पाए हैं, लेकिन अगर हम कीव की बात करें तो कीव में जो है यूक्रेन की फोर्सेस मौजूद हैं और यूक्रेन की फोर्सेस बिल्कुल कड़ी टक्कर दे रही हैं। मतलब कीव जो सिटी है वो आज के समय यूक्रेनियन मिलिट्री के अंडर में है, लेकिन जो यूक्रेन के बाहर की जगह है वहां पे रशिया और यूक्रेन की आर्मी जो है लड़ रही है। और मैं आपको बता दूं कि रशिया इसी बात से चिंतित है कि 10 दिन हो चुके हैं और अभी तक हमने जो है कीव को नहीं कब्जाया है, तो बाकी यूक्रेन को हम कब कब्जाएंगे। और अभी तक रशियन आर्मी जो है कीव को नहीं कब्जा पाई है। ये आज ही के पेपर का आर्टिकल है, मैं कटिंग जो है यहाँ पे आपके लिए लेके आया हूँ। आप देख सकते हो कि अभी तक करीब रूस के 10,000 सैनिक जो है यहाँ पे मारे गए हैं। यूक्रेन यहाँ पे ये क्लेम करता है। वहीं रशिया ये कहता है कि हमारे सिर्फ 498 सोल्जर्स जो है मारे गए हैं। और अभी तक रशिया के करीब 40 हेलीकॉप्टर मार गिराए हैं, 39 एयरक्राफ्ट जो है मार गिराए हैं, लाइट स्पीड बोट्स भी जो है दो यहाँ पे मार गिराई हैं। लेकिन वहीं अगर हम यूक्रेन की तरफ देखते हैं तो यूक्रेन के करीब 2000 लोग जो है मारे गए हैं। इसके अलावा इनके 56 रडार भी जो है यहाँ पे खत्म हो चुके हैं, एयरक्राफ्ट 31, बैटलशिप 1, एयरक्राफ्ट 3। तो बेसिकली काफी ह्यूज लॉसेस जो है आपको दोनों तरफ देखने को मिलेंगे। लेकिन अब आप यहाँ पे ये भी सोच रहे होंगे कि हम क्या रशियन मिलिट्री की बात कर रहे हैं। रशियन मिलिट्री जो कि एक बहुत ही पावरफुल आर्मी है, उसके 10,000 सैनिक जो है अभी तक मारे गए हैं और अभी भी यूक्रेन को जो है ये नहीं कब्जा पाए, मतलब यूक्रेन के आधे हिस्से को भी जो है यहाँ पे ये नहीं कब्जा पाए हैं। तो आगे चल के बाकी यूक्रेन को ये कब कब्जाएंगे? तो आगे चल के जब ये बाकी यूक्रेन की तरफ बढ़ेंगे तब तो रशिया को बहुत ही हैवी लॉसेस झेलना पड़ सकते हैं। और अब जब रशिया को इतने लॉसेस हो रहे हैं तो रशिया जो है अब बिल्कुल पीछे भी नहीं हट रहा। रशिया ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है कि रशिया जो अपने heavy duty Sukhoi S U thirty four fighter bombers हैं उनको डिप्लॉय करेगा यूक्रेन में, और रशिया ने इसको डिप्लॉय कर भी दिए हैं। और यूक्रेन यहाँ पे ये भी क्लेम करता है कि हमने इनको जो है शूट डाउन भी कर दिया है। और देखो अब जो है कहानी बिल्कुल आगे बढ़ चुकी है। रशिया बहुत ही हैवीली बॉम्बिंग करेगा, रशिया अब किसी को भी नहीं देखेगा क्योंकि इतना नुकसान जो है ऑलरेडी रशिया का हो चुका है। और अब जो कीव है, इसके अलावा जो और भी शहर हैं उन पे हमको बहुत ही भीषण तबाही देखने को मिलेगी। बिल्कुल आप एक दो दिन में ये अनुमान लगा लो, आज से 2 या 3 दिन बाद आपको बिल्कुल मीडिया पे न्यूज़ सुनने को मिलेगी कि बहुत हैवी कैजुअलिटीज हुई हैं, यूक्रेन के आम नागरिक जो है बहुत ज्यादा मारे गए हैं। और अब इसी को देखते हुए यूक्रेन की जो सरकार है उन्होंने अपील करी है नाटो से कि जल्द से जल्द जो नो फ्लाई जोन है उसको इम्पोज करो। लेकिन इन सब का रीजन क्या है, नाटो क्यों नो फ्लाई जोन को इम्पोज नहीं कर रहा यूक्रेन में, तो काफी कुछ आपको जो है इस वीडियो में जानने को मिलेगा। ऑलरेडी नो फ्लाई जोन के ऊपर सर ने जो है एक वीडियो बनाई है, उस पर जो है मैं डिस्कस नहीं करूंगा। लेकिन इसके परिणाम क्या होंगे? क्या नाटो नो फ्लाई जोन को इंपोज करेगा? अगर नाटो ने इसको इंपोज कर दिया तो क्या होगा? ऑफिशियली रशिया की सरकार ने यहाँ पे यह कहा है कि अगर नाटो ने नो फ्लाई जोन को डिक्लेयर किया तो रशिया जो है ये समझेगा कि नाटो भी हमसे युद्ध करना चाहता है और बिल्कुल न्यूक्लियर वॉर की स्थिति जो है बन सकती है। तो काफी कुछ जो है आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे स्मार्ट कोर्सेज थ्रू कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, ऐप को डाउनलोड करना है, फिर आपको साइन अप करना है, आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेस करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन पे आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी जो है डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा the M M academy dot in यह हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पे भी जो है लॉगिन कर सकते हो। लेकिन सबसे पहले तो आप इतना समझो कि यूक्रेन की मदद कौन-कौन कर रहा है, कितने देश जो है यहाँ पे सहायता कर रहे हैं। तो ये आज के न्यूज़पेपर की ही कटिंग है। करीब 55 लाख करोड़ रुपए की जो है सहायता प्रदान करी गई है यूक्रेन को। अब इसमें पोलैंड ने 7000 अमेरिकी सैनिक भेजे हैं, मिसाइल डिफेंस सिस्टम भेजा है। स्वीडन ने करीब 5000 एंटी टैंक रॉकेट्स भेजे हैं। बेल्जियम ने 3000 ऑटोमेटिक राइफल्स भेजी हैं, 200 एंटी टैंक हथियार भेजे हैं। चेक रिपब्लिक ने 4000 मोटार भेजी हैं, 30000 पिस्टल भेजी हैं, 7000 असॉल्ट राइफल्स भेजी हैं। इसके अलावा 10 लाख बुलेट भेजी हैं। लिथुआनिया ने एफ थर्टी फाइव जो लड़ाकू विमान है, फाइटर जेट्स है, उसको तैनात करके रखा हुआ है। 2000 सैनिक भी जो है यहाँ पे तैनात हैं। नीदरलैंड ने 200 स्ट्रिंग एयर डिफेंस रॉकेट जो है दिए हैं यूक्रेन को। इसके अलावा 50 एंटी टैंक मिसाइल जो है दी गई है। अब इन सब के बीच में अगर आप अमेरिका का देखोगे तो अमेरिका ने जेवलियन एंटी टैंक्स जो है, Stinger missile, missile defence system, ये सब जो है प्रोवाइड करे हैं यूक्रेन को। इसके अलावा अमेरिका ने करीब 37,950 करोड़ रुपीस पे जो है यहाँ पे सैंक्शन किए हुए हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, यूक्रेन को कोई भी बिजली का संकट ना हो, यूक्रेन में बिजली कट ना हो, इसके लिए यूरोपीय इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड से जोड़ने के लिए 227 करोड़ रुपए जो है यहाँ पे सैंक्शन किए हैं। कनाडा ने 3800 करोड़ रुपए मतलब 3800 करोड़ रुपीस जो है यहाँ पे सैंक्शन किए हैं, जिससे जिससे यूक्रेन वेपन को जो है परचेज कर सकता है। लेकिन भले ही यूक्रेन की जो फोर्सेस हैं वो बहुत ही कड़ी टक्कर दे रही हैं रशिया को, लेकिन अब रशिया ने जो है जब से ये अनाउंस किया है कि वो अपने हैवी बॉम्बर्स को जो है डिप्लॉय कर रहा है। और आप बिल्कुल समझ सकते हो कि रशिया के जो बॉम्बर्स हैं वो बहुत ही हैवी हैं। वो इतनी हैवीली बॉम्बिंग करेंगे यूक्रेन में कि यूक्रेन के जो लोग हैं उनका बच पाना बहुत ज़्यादा ही मुश्किल है। और इसी को देखते हुए जो अमेरिकी नागरिक हैं उन्होंने यहाँ पे ये कहा है कि भले ही हमारी सरकार जो है नहीं मान रही, यूक्रेन की मदद नहीं कर रही है, लेकिन हम जाएंगे। या आप आर्टिकल देख सकते हो, I just want to go help people, some Americans try to join the fight in Ukraine. तो बेसिकली यूक्रेन में आज समय जिस तरीके के हालात हैं, यूक्रेन के प्रधानमंत्री मदद मांग रहे हैं लोगों से, इसके अलावा दूसरे देशों से। तो भले ही उस देश की सरकार यहाँ पे नहीं मान रही कि हाँ हम अपनी जो फोर्सेज है वो भेजेंगे, लेकिन जो एक्स सर्विस मैन है, जो रिटायर्ड पर्सन है, जो रिटायर्ड आर्मी मैन है, वो आज समय यूक्रेन जो है लड़ने जा रहे हैं। और अभी तक की रिपोर्ट के हिसाब से दस हज़ार से ज़्यादा लोग जो है पूरी दुनिया से जा रहे हैं। जापान से भी कई लोग जा रहे हैं, अमेरिका से भी जा रहे हैं, कनाडा से भी जा रहे हैं, मेक्सिको से भी जा रहे हैं। तो बहुत सारे देशों से जो है लोग यूक्रेन की तरफ जो है यहाँ पे बढ़ रहे हैं रशियन फोर्सेस से लड़ने के लिए। लेकिन अब आप यहाँ पे थोड़ा सोच के देखो कि जब अमेरिकी नागरिक, अमेरिकी एक्स सर्विसमैन जो है लड़ने आएंगे और जब रशिया जो है अपने बॉम्बर से यहाँ पे बॉम्बिंग करेगा तब उनके नागरिक भी यहाँ पे मारे जाएंगे और उसके बाद जो उस देश के नागरिक हैं वो खुद यहाँ पे रिवॉल्ट करना शुरू कर देंगे कि हमारी सरकार कैसी है, हमारे देश के जो एक्स सर्विसमैन है वो यहाँ पे मारे जा रहे हैं, उसके बाद भी हमारी सरकार कोई भी हेल्प नहीं कर रही है। और अब तो रशिया की सरकार ने भी यहाँ पे ये कह दिया है कि अगर यूक्रेन में नो फ्लाई जोन जो है यहाँ पे लगाया जाता है, मतलब नाटो नो फ्लाई जोन को जो है इंपोज कर देता है। नो फ्लाई जोन का मतलब होता है कि कोई भी विमान जो है उस एरिया पे नहीं आ सकता, अगर वो आएगा तो उसको शूट डाउन कर दिया जाएगा। और अगर नाटो ऐसा करता है तो, तो बिल्कुल डायरेक्टली ये समझा जाएगा कि नाटो जो है रशिया से वॉर लड़ने के लिए तैयार है। और ऑफिशियली जो रशिया की सरकार है उसने यहाँ पे यही कह दिया है कि अगर इस बार world war 3 होता है तो बिल्कुल जो नॉर्मल बम्स हैं उनसे लड़ाई नहीं लड़ी जाएगी, इस बार का वॉर जो है वो न्यूक्लियर बम से ही होगा। तो अब एट लास्ट जो इन्फॉर्मेशन जो है आपको मिली है अभी उसके हिसाब से आपको क्या लगता है, क्या नाटो कंट्रीज जो हैं वो नो फ्लाई जोन को इंप्लीमेंट करेंगी या फिर जो इनके नागरिक हैं, जो एक्स सर्विसमैन यहाँ पे लड़ने आ रहे हैं उनको जो है ये मरने के लिए छोड़ देंगी? तो आप अपने ओपिनियन जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। इसी के साथ ये तंत्र इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।